श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 24 फरवरी को माघ महीने में पड़ने वाली पूर्णिमा है, मतलब कि माघी पूर्णिमा है। दोस्तों, ये पूर्णिमा बड़ी पूर्णिमाओं में से एक होती है, जो कि इस बार 24 फरवरी के दिन पड़ रही है, जिस दिन पड़ रहा है शनिवार। और दोस्तों, इसी माघी पूर्णिमा के दिन आप लोगों को 108 चावल के दाने वाला उपाय ज़रूर करना चाहिए। अब क्यों करना चाहिए, उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि अगर आपके जीवन में आपकी कोई भी विशेष या बड़ी मनोकामना है तो भैया आपकी वह मनोकामना पूर्ण होगी। साथ ही में अगर आपके जीवन में कोई दुख और परेशानियां भी चल रही हैं या घर में किसी को रोग और बीमारी भी है, तो भी अगर आप लोग इस उपाय को अपनी किसी भी दुख और परेशानी के लिए करोगे तो आपकी वह दुख और परेशानी ज़रूर दूर होगी। अब इस उपाय में क्या करना है, उपाय कैसे करना है, ये आप लोगों को ध्यान से सुनना है। तो देखिए, 108 चावल के दाने वाला उपाय माघी पूर्णिमा के दिन करने का विशेष फल देता है, ठीक है। वैसे तो इस उपाय को आप लोग बहुत समय, मतलब सोमवार के दिन भी करते हो, विशेष दिनों पर भी करते हो, पर आप लोगों को माघी पूर्णिमा के दिन इस 108 चावल के दाने वाले उपाय को करने से बहुत बड़ा और डबल फल मिलेगा, ठीक है। पर उपाय को पहले आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि उपाय अगर आप लोग समझ लोगे तो ही उपाय का आपको पूर्ण फल मिलेगा। तो उपाय में क्या करना है वो आप ध्यान से सुनो। देखो, उपाय में क्या है, 108 चावल के दाने हैं, तो सीधी सी बात है, हमें इसमें 108 चावल के दाने तो लेने ही पड़ेंगे। अब ये 108 चावल के दाने हमें कहाँ से मिलेंगे, इस बात को भी आप लोग ध्यान में रखिए कि भाई 108 चावल के दाने आपको कहीं से खरीद कर नहीं लाने हैं। आपके घर में जो चावल बनते हैं, मतलब रसोई घर में जो चावल रखे हुए हैं, आप जिन्हें बनाकर खाते हैं, उन्हीं चावल के दानों में से ले लेने हैं आपको 108 चावल के दाने, ठीक है। मतलब पके हुए नहीं लेने, कच्चे ही चावल के दाने लेने हैं। हमने आपको उदाहरण के लिए यहाँ पर बताया हुआ है, जो आपके घर के रसोई घर में चावल उपस्थित हैं उन्हीं में से थोड़े से चावल निकाल लो। अब चावल निकालने के बाद ऐसा नहीं है कि आप कैसे ही 108 चावल के दाने ले लो, नहीं, 108 चावल के दाने जो आप उपाय के लिए लोगे ना, वो साबुत होना चाहिए। साबुत कहने का क्या मतलब होता है कि भाई उन 108 चावल के दानों में से ना तो कोई चावल का दाना कटा हुआ होना चाहिए, ना पिटा हुआ होना चाहिए, ना ही उसमें कुछ दाग वगैरह कुछ नहीं होना चाहिए। बिल्कुल अच्छे अच्छे पूरे सैगे के सैगे जो है साबुत 108 चावल के दाने आप लोगों को निकाल कर अलग से छाँट लेने हैं, ठीक है। जैसे ही आप लोग 108 चावल के दाने निकाल कर अलग से छाँट लेते हो तो आप लोग इसे किसी भी पात्र में या किसी भी एक पुड़िया में बांध कर रख लो, क्योंकि इधर अगर आप लोग ऐसे लेकर जाओगे तो एक दो दाने गुम भी सकते हैं ना, तो इसलिए आप लोग इन्हें सुरक्षित करके लेकर ज़रूर जाइएगा। अब दोस्तों, इसके बाद में क्या करना है, तो देखो, इस उपाय को करने का जो समय है माघी पूर्णिमा के दिन, वो सुबह का समय है, ठीक है। सुबह के समय मुख्य रूप से कर सकते हो, पर किसी कारणवश अगर सुबह ना कर पाओ तो शाम के समय प्रदोष काल में भी आप लोग कर सकते हो, ठीक है। कब कर सकते हो? शाम के समय प्रदोष काल में। अब दोस्तों, यहाँ पर प्रदोष काल का भी एक समय होता है। प्रदोष काल का समय शाम के छः बजे से लेकर सात बजे के बीच का होता है। तो आप लोगों को मुख्य रूप से ये वाला उपाय अगर आप शाम के समय कर रहे हो तो इस समय के बीच में करना है, पर किसी कारणवश और भी ज़्यादा लेट हो जाओ तो साढ़े सात या आठ बजे तक, आठ बजे लास्ट है, इससे इसके बाद में ये वाला उपाय मत करना, ठीक है। तो आठ बजे से पहले कभी भी आप लोग अपना 108 चावल के दाने वाला उपाय कर सकते हो, ठीक है। पर मुख्य रूप से आपको सुबह ही करना है, ठीक है। अब उपाय को करते समय आपको क्या करना है वो ध्यान से सुनिए। देखिए, 108 चावल के दाने तो आपके घर से तैयार हैं, आपने उन्हें गिनकर अलग से तैयार करके रख ली है।
पर इसके साथ में आपको अपने साथ में एक लोटा जल भी लेकर जाना है। हमें सीधा भगवान शिव जी के मंदिर में जाकर ये वाला उपाय नहीं करने करना है, ठीक है। देखो, सुबह के समय जा रहे हो तो भगवान शिव जी की पूजन के लिए कुछ पूजन सामग्री लेकर जाना, जैसे कि एक लोटा जल, ज़्यादा ना ले जा सको तो मात्र एक लोटा जल लेकर जाना, और जो ज़्यादा कुछ सामग्री लेकर जा सकते हैं वो एक लोटा जल, फूल, बेलपत्री, चंदन, अबीर, गुलाल, जो चीज़ लेकर जाना चाहे पूजन सामग्री के लिए वो लेकर जा सकते हैं, ठीक है। अगर इसी उपाय को आप शाम के समय प्रदोष काल में कर रहे हो तो एक गोल बाती का घी का दीपक लेकर जाना मात्र, इसके अलावा कुछ लेकर नहीं जाना है, ठीक है। तो करना क्या है, पहले आप लोग अपने ही घर के पास में जो शिव मंदिर हो, शिवालय हो, भगवान शिव जी की शिवलिंग जहाँ पर विराजित हो, वहाँ पर आप लोगों को लेकर पहुँचना है, ठीक है। पहुँच तो जैसे ही जाते हो आप लोग तो पहले जाकर आपको अपनी पूजन अर्चना करना है। मतलब सुबह के समय गए हो तो एक लोटा जल चढ़ाना है, बेलपत्र, फूल, जो भी आप लोग पूजन सामग्री के लिए लेकर गए हो वो सारी चीज़ें आपको भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देना है, ठीक है। जैसे ही आप लोग अपनी पूजन अर्चना कर लेते हो भाई, उसके बाद में आप लोगों को ये वाला उपाय करना है। ऐसे ही शाम के समय अगर कर रहे हो तो पहले जाकर अपना वह गोलबाती का दीपक शिव जी की शिवलिंग के पास में लगा देना, इतनी दूरी बनाकर कि शिव जी को आँच न लगे, ठीक है। जैसे ही लगा देते हो शिवलिंग के पास में इस दीपक को लगाने के बाद आप लोगों को क्या करना है, अपना फिर वह उपाय करना है। उपाय को करने के लिए आपको शिवलिंग के पास में बैठना पड़ेगा, ठीक है। शिवलिंग के पास में जैसे ही बैठ जाते हो तो बैठने के बाद आप लोगों को पता है क्या करना है कि भाई अपने वह 108 चावल के दाने निकाल लेना है। अब निकाल कर इन्हें हाथ में नहीं रखना है, आपको अपने सामने रख लेना है। जहाँ पर भी बैठकर आप लोग ये वाला उपाय कर रहे हो भाई, आपको अपने सामने ही, मतलब शिवलिंग के पास में बैठे हुए हो आप इस उपाय को करने के लिए, तो भाई वहीं पर पास में जो है इन चावलों के दाने को रख लेना। और इन चावलों के दानों का जो उपाय है ये आपको सीधे हाथ से करना है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। कौन सा है आपका राइट हैंड, उस हाथ से आप लोगों को ये वाला उपाय करना है। तो करना क्या है, देखो आपके सामने शिव जी की शिवलिंग के सामने आसपास आप लोग बैठे हुए तो ये जो चावल के दाने हैं ये आपको शिव जी की शिवलिंग के ऊपर चढ़ाने हैं। अब शिव जी की शिवलिंग के ऊपर चावल के दाने कैसे चढ़ाने हैं, क्या एक साथ चढ़ाने हैं या एक एक करके चढ़ाने हैं? तो देखिए शिव जी की शिवलिंग के ऊपर जो आप चावल के दाने चढ़ाओगे वो एक साथ नहीं, वो एक एक करके चढ़ाओगे। कैसे चढ़ाओगे? एक एक करके चढ़ाओगे। देखो अगर आपको उपाय का बहुत बड़ा डबल फल चाहिए, अच्छा फल चाहिए, तो चावल के दानों को एक एक करके चढ़ाना, थोड़ी सी मेहनत ज़रूर लगेगी पर आपको उपाय का फल अच्छे से मिलेगा, है ना। और एक साथ चढ़ा देते हो भाई उतना फल आप लोगों को नहीं मिलेगा। और नियम के हिसाब से आपको एक एक चावल का दाना ही चढ़ाना चाहिए, ठीक है। तो करना क्या है, देखो अपने 108 चावल के दाने आपके सामने हैं। अब एक एक दाना उठाओ, जैसे पहला दाना चावल का दाना उठाया, शिवलिंग पर चढ़ाया, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोल दिया। मतलब शिव जी का ये मंत्र को आपको ज़रूर बोलना है हर चावल के दाने को चढ़ाते समय, ठीक है। ऐसा ना हो सिर्फ एक चावल के दाने को चढ़ाते समय आपने बोल दिया, नहीं, आपको हर चावल के दाने को चढ़ाते समय श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ज़रूर बोलना है ना। तो जैसे कि आपने पहला चावल का दाना चढ़ाया, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोला, दूसरा चढ़ाया फिर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोला, तीसरा चढ़ाया फिर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोला। इसी प्रकार से आपको पूरे 108 चावल के दाने चढ़ाते समय, चढ़ाने के बाद श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर बोलना है। हर चावल के दाने को चढ़ाया उसके बाद श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलना है। ये चढ़ाते समय ही आप लोग श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोल सकते हो, ठीक है। तो जैसे ही आप लोगों के पूर्ण 108 चावल के दाने चढ़ जाते हैं या 108वां चावल का दाना आप चढ़ाने जा रहे हो तो उस समय ध्यान रखना, जैसे ही आप लोगों का वह 108वां चावल का दाना चढ़ जाए भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर, उसके बाद में अपनी वह मनोकामना बोलना, कोई भी एक मनोकामना बोलना, 5-10 मनोकामना मत बोलना, कोई भी एक ऐसी मनोकामना बोलना जिसके लिए आप लोग बहुत समय से प्रयास कर रहे हो और आपकी वह मनोकामना पूर्ण नहीं हो रही है, तो भाई आपको वह मनोकामना पहले तो एक सौ आठ चावल, एक सौ आठवां चावल का दाना चढ़ाकर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलकर फिर आपको अपनी वह मनोकामना भगवान से हाथ जोड़कर निवेदन करके आंखें बंद करके जो है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलकर अपनी वह मनोकामना बोल देना है, ठीक है। अगर आपकी कोई दुख और परेशानी है जिसके लिए आप ये वाला उपाय कर रहे हो तो अपनी वह दुख और परेशानी बोल देना, ठीक है। या जिस भी काम के लिए कर रहे हो अपने वह काम ज़रूर बोल देना एक सौ आठ बार चावल का दाना चढ़ाने के बाद, है ना। तो बस मनोकामना जैसी बोल देते हो, भगवान को धोख देकर आशीर्वाद लेकर आप अपने घर पर जा सकते हो। और एक सौ आठवां चावल का दाना जो है, एक सौ आठ चावल के दाने वाला जो उपाय है ये यहाँ पर पूरा हो जाता है, ठीक है। माघी पूर्णिमा के दिन इस एक सौ आठ चावल के दाने को करने का जो फल है ना वो दोस्तों बहुत ही बड़ा होता है, इसलिए आप लोग इस मौके को अपने हाथ से बिल्कुल भी मत जाने देना, ठीक है। अब दोस्तों हम बात करते हैं अगले एक और सबसे बड़े विशेष उपाय के बारे में, जो कि है दोस्तों एक सौ आठ बिंदी वाला उपाय। अभी हमने किया एक सौ आठ चावल के दाने वाला उपाय, पर अब हम करेंगे एक सौ आठ बिंदी वाला उपाय। इस एक सौ आठ बिंदी वाले उपाय को करने का भी जो है माघी पूर्णिमा के दिन विशेष फल हमें मिलता है, विशेष फल की हमें प्राप्ति होती है। तो अब ये वाला उपाय कैसे करना है वो आप बहुत ही ध्यान से सुनिए और समझिए। देखिए, सबसे पहली चीज़ एक सौ आठ बिंदी वाला जो उपाय है वो कैसे होगा, वो होगा बेलपत्री के ऊपर। आपको इस उपाय को करने के लिए मात्र एक बेलपत्री चाहिए और ये वाला उपाय सुबह के समय होगा मुख्य रूप से, बाकी कर तो शाम के समय भी सकते हो, पर मुख्य सुबह के समय मुख्य रूप से आप लोग कर सकते हो, ठीक है। तो एक आपको बेलपत्री लेनी है उपाय को करते समय, जब आप उपाय को करने के लिए जा रहे हो तो तैयारी करके पहले से रख लेना, ठीक है। तो एक बेलपत्री लेनी है और बेलपत्री पर जो हमने आपको बोला था एक सौ आठ बिंदी वाला उपाय है, तो सीधी सी बात एक सौ आठ बिंदी लगेंगी। तो ये बिंदी किस चीज़ की लगेंगी, ये बिंदी लगेंगी पीले चंदन की, ठीक है। तो पीला चंदन जो भगवान शिव जी को आप चढ़ाते हो लगाते हो, वो वाला पीला चंदन थोड़ा सा आप लोग अपने साथ में रख लेना जब उपाय करने के लिए जाओ, है ना। और दोस्तों एक बात और ध्यान रख लेना कि जो बेलपत्री आप लोग ले रहे हो वो ऐसी बेलपत्री लेना जिसमें डूंट हो, मतलब कि बेलपत्री की जो डंडी होती है ना, डंडी का जो आखिरी का भाग होता है वो भाग देख लेना, एक मोटा मोटा सा भाग होगा। तो अगर वैसी बेलपत्री आपके पास है वही इस उपाय में काम आएगी, क्योंकि हमें जो आखिरी का डूंट है ना बेलपत्री की डंडी का, उसे तोड़ना है। अगर वो डूंट नहीं होगा तो फिर आप वह डूंट कैसे तोड़ पाओगे, ठीक है। तो ऐसी बेलपत्र आप लोग देखना जिसमें, जिसकी बेलपत्री की डंडी में डूंट लगा हुआ हो, है ना। भैया आपको सिर्फ उपाय की सामग्री जो है तैयार करके अपने घर से सुबह सुबह स्नान करके, शुद्ध होकर स्नान करके आपको भगवान शिव जी के मंदिर में या आपके घर के पास में जो भी शिवालय मंदिर हो, शिवलिंग विराजित हो, वहाँ पर पहुँच जाना है, ठीक है। वहाँ पर जैसे ही पहुँच जाते हो तो भाई आप लोग अपनी पूजन सामग्री जो भी लेकर आए हुए हो वो चढ़ा सकते हो। ज़्यादा कुछ नहीं लाए हो तो एक लोटा जल तो आप लोग ज़रूर चढ़ाना। शाम के समय कर रहे हो तो एक दीपक ज़रूर लगाना, ठीक है। तो करना क्या है, जैसे ही आप लोग शिव जी के मंदिर पहुँचते हो तो पहले जाकर पूजन अर्चना करना, भगवान के दर्शन करना, भगवान को धोख देना, उसके बाद में फिर शिव जी की शिवलिंग के पास में आकर आप लोग बैठ जाना। शिवलिंग के पास में आकर जैसे ही बैठ जाते हो उसके बाद में ये वाला उपाय शुरू होता है, ठीक है। तो शिवलिंग के पास में ऐसी बात नहीं कि आपको सामने ही बैठना है या बिल्कुल साइड में बैठना है, आप शिवलिंग के पास में कहीं पर भी बैठ सकते हो जहाँ से आप लोग ये वाला उपाय कर सकते हो, ठीक है। तो वहाँ पर बैठ जाना। बैठने के बाद अपनी वह बेलपत्री सामने निकालना, जिस बेलपत्री के, के लिए आप जो है उपाय करने के लिए लाए हुए हो, अपना वह पीला चंदन सामने निकाल के रख लेना। और क्या करना कि सबसे पहले पीले चंदन में थोड़ा सा पानी मिला लेना, क्योंकि ऐसे सूखा तो आप बिंदी सही से नहीं लगा पाओगे, तो थोड़ा सा उस पीले चंदन में पानी मिला लेना, ठीक है।
अब अपनी बेलपत्री को देखना, बेलपत्री की डंडी का वो भाग देखना जो मोटा मोटा सा हो, आखिरी का भाग होगा बिल्कुल उस बेलपत्री की डंडी का, है ना। तो सिर्फ और सिर्फ उस मोटे मोटे से भाग को तोड़ लेना। उस डूड की भी बहुत विशेष महत्वता होती है। तो क्या करना है भाई, उस डूड, उसे हम डूड कहते हैं। बेलपत्री की डंडी का जो आखिरी का मोटा मोटा सा भाग रहता है उसे डूड कहते हैं। विशेष रूप से जब हम ऐसे बेलपत्र चढ़ाते हैं तो उसे तोड़कर फेंक देते हैं, पर इस वाले उपाय में हमें उसे तोड़कर रखना है, क्योंकि इसी डूड को हमें चंदन में भिगोना है। क्योंकि बिंदी हम अपने हाथों से नहीं लगाने वाले हैं, इसी डूड से लगाने वाले हैं। बस इस डूड का इतना ही काम है कि भाई इससे हम जो है उस बेलपत्री को बिंदी लगाएंगे। तो क्या करना है, उस डूड को तोड़कर आपने जो चंदन के अंदर पानी मिलाया हुआ है, इस चंदन के अंदर ही आप लोग इस डूड को मिला लो पूरा। जब आप इसको मिलाओगे तो ये पूरा डूड जो है चंदन में रंग जाएगा। अब इसी डूड के सहारे से आपने जो बेलपत्र ली हुई है, उस बेलपत्री का जो चिकना भाग है, उस चिकने भाग की तरफ आपको बिंदियाँ लगाना शुरू करना है, ठीक है। इसी बेलपत्र के ऊपर कुल मिलाकर 108 बिंदियाँ आपको लगानी है। 108 बिंदियाँ सिर्फ एक पत्ती पर नहीं, तीनों पत्तियों को मिलाकर 108 बिंदियाँ आपकी लग जानी चाहिए, ठीक है। अगर जगह की कमी भी पड़ती है तो भाई एक के ऊपर एक बिंदी भी लगा सकते हो, पर लगाना तो आपको हर बिंदी ही ज़रूर है, ठीक है। भले ही एक मतलब कमी पड़ रही हो जगह की, पर एक के ऊपर एक बिंदी आप चाहो तो लगा सकते हो, पर ऐसा नहीं है छोड़ देना है आप लोगों को, पूरी बिंदी ज़रूर लगाना है ना। तो भाई जब आप ये उपाय कर रहे हो, मतलब बिंदियाँ लगा रहे हो, तो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का मन ही मन जाप करते रहना। तो उस डूड से आप लोग जो है मतलब चंदन भिगा हुआ होगा तो एक एक बिंदी करके जो है पूरी कुल मिलाकर 108 बिंदियाँ आप लोग लगा देना। इन बिंदियों को लगाते समय क्या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलना ज़रूरी है? देखो बोलते हो तो अच्छी बात है, नहीं भी बोलते हो तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पर बोलो तो ज़्यादा बेहतर है ना। तो उस डूड से जो है आप उस बेलपत्री की पत्ती पर 108 बिंदियाँ लगाना शुरू करो, एक एक करके बिंदियाँ लगाना शुरू करो। जैसे ही आप लोगों की वह बिंदियाँ लग जाती है, 108 बिंदियाँ पूर्ण रूप से लग जाती हैं, तो उसके बाद में उस डूड को तो आप साइड में रख दो। अभी उस डूड का आप कोई काम नहीं है, ठीक है। अब है इस बेलपत्री का काम। चिकने वाले भाग की तरफ आपको यह बिंदियाँ लगानी है, इस बात का भी आप लोग ध्यान रखिएगा। तो जैसे ही 108 बिंदियाँ लग जाती हैं, इन बिंदियों को लगाकर इस बेलपत्र को आपको भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर चढ़ाना है, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलकर और अपनी मनोकामना बोलकर। बेलपत्री जिस तरीके से उल्टी करके शिव जी की शिवलिंग पर चढ़ाई जाती है वैसे ही आपको चढ़ाना है, कुछ अलग से नहीं चढ़ाना है। जैसे ही आप लोग यह बेलपत्र शिव जी की शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देते हो, उसके बाद में हाथ जोड़कर भगवान से निवेदन करना, अपनी वह मनोकामना बोलना जिस मनोकामना के लिए आप लोग ये वाला उपाय कर रहे हो, जिस काम के लिए आप लोग ये वाला उपाय कर रहे हो, जो भी आपकी दिल में कामना हो, मन में कामना हो, दुख और परेशानी हो, रोग और बीमारी हो, कोई भी एक समस्या आप, कोई भी एक मनोकामना भगवान शिव जी से बोल देना, ठीक है। इस उपाय को पूरा करने के बाद इस बेलपत्र को शिव जी की शिवलिंग के ऊपर चढ़ाने के बाद, ये बेलपत्र शिवलिंग के ऊपर ही चढ़ेगी और कहीं पर भी नहीं चढ़ेगी। जैसे ही आप बेलपत्र चढ़ाकर अपनी मनोकामना भगवान शिव जी से बोल देते हो, तो उसके बाद में आप भगवान को धोख देकर भगवान से आशीर्वाद प्राप्त करके आप अपने घर पर वापस आ सकते हो, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपका ये वाला उपाय यहाँ पर पूर्ण हो जाता है। अब आप इस उपाय को ज़रूर करके देखिएगा। हमने यहाँ पर आपको इस वीडियो में दो उपाय बताए, एक तो 108 चावल के दाने वाला उपाय, दूसरा 108 बिंदी वाला उपाय। दोनों ही उपाय बहुत ही बड़े हैं। माघी पूर्णिमा के दिन इन उपाय करने का आपको विशेष फल मिलता है, इसलिए आप इन उपाय को ज़रूर कीजिएगा। इस उपाय करने में अगर आपको कोई भी दिक्कत, समस्या, परेशानी आती है तो उसे आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं। हमारी व्हाट्सएप चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हमारी वेबसाइट भोलेनाथ भक्ति डॉट कॉम पर भी आपको ये सारे उपाय पढ़ने के लिए मिल जाएंगे। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।